दोस्तों नमस्कार, मैं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं biharstory media का धंधा पानी ब्लॉग। एक बार फिर से मशीन बाजार में आया हूं। मशीन बाजार में हमारे इस वक्त अतिथि खड़े हैं राहुल जी, जो परिचय का मोहताज रहते नहीं, लेकिन फिर भी परिचय देना पड़ता है मुझे क्योंकि मेरा फर्ज है। राहुल जी नमस्कार और स्वागत है।
नमस्ते सर, नमस्ते सर।
राहुल जी, बहुत सारी मशीन आपके यहाँ से लघु उद्योग में लोग यहाँ से आते हैं, जाते हैं, ले जाते हैं। खास करके तेल मिल, पल्वराइजर्स, राइस मिल और भी छोटे-छोटे जो उद्योग हैं उसकी काफ़ी डिमांड बढ़ रही है। तो उसी सेक्शन में आज हम लोगों ने यहाँ पर आज फिर से एक pulverizer के ऊपर में एपिसोड बना रहे हैं। कुछ नई तरह की यहाँ पे दिख रही है मुझे राहुल जी। तो अब राहुल जी विशेष रूप से बताएंगे कि क्या है।
सर ये आपको pulverizer, जैसे मैं डायरेक्ट मॉडल का जो भेजता था, direct connected with the shaft, सरल सवालिया का, आप जिनके पास जैसे मोटर है और वो मोटर खरीदने के लिए कैपेबल नहीं है, या फिर ऑन डिमांडिंग कितने कस्टमर बोलते हैं कि मुझे क्रम्पटन मोटर या हैवल्स मोटर के द्वारा ही मशीन चलाना है, तो उनके लिए ये मॉडल लेके आया हूँ। ठीक है, ये मॉडल क्या है, डायरेक्ट बेल्ट पुली से चलता है। यहाँ पीछे से देखिए, यहाँ से बेल्ट पुली से डायरेक्ट चलता है।
जी।
और ये कोई भी मोटर घर में जो यूज कर रहे हैं, 1440 आरपीएम, 960 आरपीएम जो भी मोटर है उसके द्वारा ये माल निकलेगा। ये 10 HP पे sir on the average approx 120 kilo प्रति घंटा का माल देता है सर। ठीक है, इसके पीछे कारण है, पहले 100 किलो बोल रहे थे, आज 120 किलो क्यों बोल रहे हैं? इसके पीछे कारण है कि जो पहले जो पीछे वाला चेंबर था और ये पीछे चेंबर और आगे का चेंबर के बीच में कोई पार्टीशन नहीं था।
अच्छा,
अब क्या है कि इस मशीन में एक बीच में कंपनी के द्वारा पार्टीशन दे दिया गया, अपडेट है, ये पूरा अपडेट मॉडल है।
यानी कि ये अपडेट आया है। अच्छा।
पार्टीशन आने से क्या हो गया है कि इसका प्रोडक्शन ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। कारण, पहले मान लेते हैं गेहूं अंदर गया, अंदर जाने के बाद सीधे इतना स्पीड होने का, 4000 आरपीएम का स्पीड होने से कुछ गेहूं पीछे रह गया और कुछ गेहूं मेन गेहूं जो खड़ा दाना है वो भी आगे आ गया।
हम्म।
अब जब तक दाना दोनों पूरा ग्राइंड नहीं होगा तब तक तो आटा निकल नहीं सकता। इसी के चलते ये देखिए अपडेट मॉडल में ये जाली आ गया है दोनों के बीच में। ये देखिए यहाँ से जाली देखिए आप लगाइए एक यहाँ से
अच्छा, ओ यहाँ पे लगेगी ये। तो ये जाली लगाने के लिए यहाँ पे एक नट बोल्ट है, वो खोलना पड़ेगा।
दो नट बोल्ट है, दो नट दो नट बोल्ट है जो स्पीड होने के कारण थोड़ा ज्यादा था।
जी खोल लीजिए और आराम से फिर उसमें लगाइए। जी।
फिर इसमें क्या इजीली ऑपरेटेड है, आराम से देखिएगा ये आराम से अंदर चला गया। और ये इधर भी देखिएगा, ये पीछे, ये भी आराम से पीछे,
हम्म। दो दोनों लगेंगी।
दोनों जाली लगती है, गोल बनेगा ना, आधा आधा पार्ट है।
अच्छा अच्छा, यानी कि इसने आधा पार्ट कवर किया और इसने आधा पार्ट कवर किया।
आप देखिए आराम से दिखाई, देखिए बीच में कवर होने के कारण अच्छे से देखिएगा, ठीक है, थोड़ा सा अच्छे से दिखाता हूँ, दिख जाएगी।
जी जी, वो दिख जाएगी सर, दिख जाएगी जी।
ये देखिए अब क्या हुआ, अब ग्राइंड जो पीछे है, जो टुकड़ा है गेहूं का, वो पहले ही अंदर हो गया। अब आटा बनने का फॉर्मेशन जो है वो आगे वाले चेंबर में होगा। इसी के चलते ये प्रोडक्शन ऑटोमेटिक 120 किलो कंपनी बोलती है। यदि ऊपर जाता है तो आपका वोल्टेज का अच्छा है इसलिए ऊपर जा रहा है, और कम होता है तो वोल्टेज ही डिपेंड करेगा।
तो ये एक जबरदस्त अपडेट दिया कंपनी ने। तो क्या इसके पहले वाले मॉडल में ऐसी कुछ शिकायतें थी कम पीसने की?
कहाँ पीसने की शिकायत थी और थोड़ा ज्यादा आवाज की शिकायत थी, बट अब मैंने ये पूरे ऊपर का पार्ट स्टेनलेस स्टील का पूरा करवा दिया हूँ, ठीक है, बहुत सुंदर भी लग रहा है और काम भी अच्छा रहेगा।
अच्छा। हम्म, ये तो बड़ा सुंदर लग रहा है जी।
और ये जो पार्ट है ये हैवी हो गया, देखिए इसका जो तीत है और बीटर है ये थोड़ा सा पहले से अपडेट हो गया है, जो टूटने का भी शिकायत है वो लगभग 90% चांस खत्म हो गया। मैग्नेट का तो सिस्टम हर pulverizer में पहले से भी आ रहा है और अभी भी आ रहा है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। दूसरी बात, 10 HP के चलाने के लिए ये इजीली ऑपरेटेड है, इसके साथ पूरा सामान मिलेगा, कपड़ा, जाली, स्टार्टर, पैनल, टोटल सामान, और घर तक डिलीवरी करके। दूसरा मॉडल ये 14 इंच में भी आएगा, 16 इंच का पीछे मॉडल रखा हुआ है वो भी आएगा। और जिनको ब्लोअर में चाहिए, ये देखिए ब्लोअर,
जी एक मिनट सर, उस पर तो हम लोग आएंगे जरूर। जैसे कि इन्होंने ये अपडेट दे दी है कि ये स्टेनलेस स्टील का दिया है उन लोगों ने, उसी तरह से आप बता दें थोड़ा सा कि बॉडी में भी और हैमर में भी और ये जो बीटर वगैरह है, चैम्बर वगैरह है, उसके मटेरियल के बारे में थोड़ा, उसमें भी कोई अपडेट आया?
ये मटेरियल आगे का जितना मटेरियल सर वो साफ सुथरा बात है, एमएस का बना हुआ है और पीछे का एसएस का मिला हुआ है। बट सरल सवालिया में जो एज it बताते थे वो पूरा स्टेनलेस स्टील का था और ये जो पार्ट है वो एल्युमिनियम का था, बट इसमें दोनों चीज क्या है, एमएस का ही बना हुआ है।
आ, ये वाली एक बड़ी वाली जो यहाँ पर ये बताए जी, कमर्शियल प्लांट के लिए बहुत डिमांड है
ये बड़ी वाली आजकल मार्केट में सर देखा, हाँ कमर्शियल प्लांट के लिए आजकल मार्केट में कोई हाइट बोल रहे कि कोई 9 फीट है, कोई 8 फीट है, कोई 10 फीट है, रहता 10 फीट ही है सर, देख लीजिए आप, वो छू भी नहीं पा रहा हूँ, काफी ऊंचे तक।
भाई, काफी मतलब ऊंचा है भाई, गजब। हाँ।
हाँ, और ये, ये क्या है, नॉर्मल माल ठंडा करके जो बोलते हैं वो निकालेंगे, और जो धूल जैसे कुछ उड़ता है आटा पीसने में वो सब सब प्रॉब्लम इसमें सॉल्व हो जाएगा। बाकी एक ही मोटर से ब्लोअर भी चलेगा और आटा की पिसाई भी, गेहूं की पिसाई भी होगी।
तो इसमें आ, आटा चक्की में कितने HP की मोटर और साइक्लोन में कितने की HP की मोटर इस्तेमाल?
नहीं, दोनों 10 HP से दोनों काम हो रहा है, एक ही, एक ही मोटर से दोनों काम हो रहा है।
अच्छा, एक ही मोटर से दोनों होगा।
साइक्लोन का कोई अदर मोटर नहीं है इसमें।
अच्छा,
10 HP का मोटर लगाइए, 7.5 का लगाइए, 15 का लगाइए, 20 का लगाइए, 20 HP तक मेरे यहाँ मशीन अवेलेबल है,
यानी कि इसमें 20 HP तक भी लगा के आप काम कर लेंगे।
काम कर सकते हैं। उसका मॉडल चेंज है, मॉडल चेंज है, उसकी साइज, चैम्बर की साइज बड़ा हो जाएगी, इसलिए उसकी 16 इंच की हो जाएगी, ये 14 इंच का है।
तो अलग अलग मोटर। अच्छा, तो इसमें थोड़ा सा बता दें सर, 10 HP पे कितना प्रोडक्शन आएगा, फिर 15 पे कितना?
ये 10 HP का बात वही, 10 HP का वही 120 किलो, 15 HP पे सीधे 170 से 80 किलो और 20 HP का 220 किलो।
220 किलो तक,
हाँ, इतना ही प्रोडक्शन आएगा सर।
220 KG तक के अगर प्लांट बिठाने का अगर मन हो तो उस रेंज में ये pulverizer आपके पास उपलब्ध है कमर्शियल पर।
कमर्शियल पर्पस पे आप ले सकते हैं, जिनको पैकेजिंग करना है वो डायरेक्ट पैकेजिंग भी कर सकते हैं।
अच्छा, इसमें जो गारंटी वारंटी की जो बातें होती हैं, किन किन चीज़ों पे आप लोग देंगे?
यदि बीटर पे गारंटी रहेगा तब तक जो ऑटोमेटिक टूट जाए। यदि आपके पार्ट्स जैसे कोई नट बोल्ट लोहा का कील वगैरह चल जाएगा, टूटता है तो उसका कोई गारंटी नहीं है सर, जो बात है स्पष्ट है।
ठीक।
और इजीली ऑपरेटेड है, ग्रीसिंग का सिस्टम कंप्लीट हट गया है, ओनली मोबिल ऑयल रहेगा, कोई ग्रीसिंग का काम खत्म हो गया।
अच्छा, इस, इसी मॉडल में पहले ग्रीस वाली भी सिस्टम आती थी, राइट राइट राइट।
ग्रीस लगती थी, हाँ हाँ, पहले ग्रीस भी लगता था, सिर्फ ओनली ऑयल, तेल, कोई भी है मोबिल, हाँ हाइड्रोलिक ऑयल 68 नंबर कुछ भी डाल दीजिए, ये पूरा अपडेट है सर।
अब क्या आया? कौन सा तेल? मोबिल। अच्छा, ओ, ये भी एक नया अपडेट है।
यहाँ पे हम आपको दिखा भी सकते हैं कि तेल कितनी क्वांटिटी में रहता है और कितना रखना है, वो हम डायरेक्शन दिया हुआ है उसमें मार्का मार के, इससे कम है तो आप उसके ऊपर डाल दीजिए।
और ये तो सारे सर तीन फ़ेज़ वाले ही होंगे, सिंगल वाले तो पाँच HP से।
सिंगल फेज में 5 HP तो नहीं होगा इसमें सर, इसमें आपको 5 HP आएगा तो थ्री फेज का ही कनेक्शन लेना पड़ेगा। तीन HP में फिर डायरेक्ट कनेक्टेड विद दस आठ सरल सवालिया का ही जो मॉडल है वही लेना पड़ेगा आपको। और पाँच HP में आपको बताया पहले भी चल ही रहा है सर, पंद्रह सौ से ऊपर जा भी चुका है पाँच HP के मशीन मेरे यहाँ से, वो सिंगल फेज में मिल जाएगा। यदि थ्री फेज में कनेक्शन में चाहिए तो फिर आपको ये मॉडल में आना पड़ेगा। और जिनके पास पहले से मोटर है नहीं खरीद पा रहे तो ये मॉडल लीजिए, बेस्ट है, मेरे तरफ से गारंटी है। मशीन में कोई भी प्रॉब्लम होता है चालू करने के लिए भी मिस्त्री जाएगा, हर चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। और ट्रांसपोर्ट फ्री है,
और उद्यमी योजना के तहत सर बहुत सारे आपने pulverizer पहले भी बेचे, <laughs> बहुत ज़्यादा गए हैं क्योंकि मुझे मालूम है।
अप्रॉक्स बहुत ज़्यादा बेचा हूँ
और बहुत सारे लोगों से मुलाकात भी हुई है जो कि बहुत बढ़िया चला भी रहे हैं।
मैं। एक बार फिर बोलता हूँ कि अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम बताइए, ब्लॉक का नाम बताइए, हम वहाँ का नंबर देंगे, वहाँ पहले संतुष्ट हो जाए फिर हमको हमसे आए लेने के लिए। हम इतना ज़्यादा बेच दे चुके हैं,
जबकि pulverizer के नाम सुनते ही बहुत सारे लोग जो है, कुछ लोग कमेंट भी करते हैं, नहीं नहीं ये धोखा है, pulverizer ये है वो है, लेकिन लाख आप कह लें, लेकिन फिर भी मार्केट में pulverizer का डिमांड अपने जगह पे है।
आज भी रहेगा और मैं बताता हूँ 25 साल बाद भी रहेगा, ये लिखित दे देता हूँ मैं, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है। अब
तो इसलिए अच्छी अच्छी मशीनों की खोज कीजिए, जगह पे जाइए। हो सकता है आपने कुछ देख परख करके वैसा ना लिया हो।
गलत सामान लेने से वो प्रॉब्लम आएगा, ये हल्का माल लेंगे तो प्रॉब्लम आएगा ही सर।
जी
उसके कंप्लेन उन कस्टमर का दिक्कत नहीं है, मेन प्रॉब्लम है कि दुकानदार का, वो गलत माल क्यों दे रहे हैं। आप पहले परख लें उसके बाद माल बेचें, सबसे पहले इंपॉर्टेंट। कस्टमर तो नादान है बेचारे, उनको तो जो जैसा बोलता है उसके बाद हम भी तो बोल ही रहे हैं, कोई और भी बोलता है ऐसे उनके बात पे चले जाते हैं, उनको गलत गलत फहमी गलत सामान ले लेते हैं और फिर मार्केट में भ्रम फैल जाता है ये कि ये गलत सामान
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और machine bazar में सर आने के लिए एक बार वीडियो में बता दीजिए कैसे यहाँ पे विजिट कर चुकी यहाँ पे मैं देखिए रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, फोन पे ही केवल राहुल जी से बात हो जाए या फिर इनके जो सहयोगी हैं उनसे बात हो जाए, भरोसा ना करिए, एक बार आइए, डिटेल यहाँ पर इन्होंने बिठा के रखा है, बाकायदे समझिए।
ये। हाँ, और उसके बाद मैं डेमो करके भेजने के लिए जहाँ जो डिस्ट्रिक्ट में है वहाँ पहले देखिए, उसके बाद लीजिए सर।
जी बिल्कुल।
और मैं पहले भी बोलता था कि जो भी रोजगार लगाना चाहते हैं आप सर्वे करें, सर्वे करके ही काम स्टार्ट करें।
आप शायद अंदर थे सर, मैं जैसे ही आया आप ही के यहाँ एक बहुत पुराना कस्टमर था, उसने मुझे प्रणाम किया, बोला कि सर अहोभाग्य की भेंट हो गया। तो मैंने बोला कि लगता है किसी ने कभी इंस्टॉल कराया होगा। तो मैंने पहले बोला कि pulverizer मैं लेके गया था सर एक साल पहले, तो उसको मैं साइड में पहले लेके आया हूँ कि ठीक चल रहा है, बढ़िया चल रहा है। इतनी एक्साइटनेस से बोला सर, यार सर एकदम क्या बात कर रहे हैं सर, अभी तो मैं जा रहा हूँ एक और pulverizer लूंगा और आपके यहाँ पता नहीं तेल मिल लेने आया था।
तेल मिल ते, तेल तेल मिल लेने के बाद
तो भाई जो कर रहे हैं ना वो सक्सेसफुल लोगों से जाके मिलिए, सच्चाई पता चल जाएगी। अब हर बिजनेस में कोई कामयाब है, कोई फेल हो जाता है, वो तो जिंदगी में लगा हुआ है सर।
लगा हुआ है सब कोई करने का इच्छा भी, कितने लोग कितने लोग सोचते हैं ना आज मशीन लगाएं और कल से क्यों नहीं तीन चार हजार रुपये आ रहा है मेरे को, वो ऐसा नहीं हो सकता।
जी
आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा, जो पहले से कंपटीटर है उनसे लड़ना पड़ेगा। टाइम उससे पहले आपको नौ बजे का टाइम देते हैं, आप आठ पैंतालीस में पहुंच जाइए, अपने को दिखाइए कि हम टाइम से पहले के आने का है, ये नहीं।
वो कटिहार वाले जो अभी है सर बहुत मेहनत करते हैं, अब बहुत अच्छा कमा भी रहे हैं, खुश भी हैं।
बहुत मेहनत सर, खुश है सर, बहुत लोग खुश है, हमें बहुत खुशी होती है सर, बहुत खुशी होता है सर हमको।
वो शायद निकल भी गए हैं, नहीं तो मैं बात करा देता चूंकि जी।
मैं जितना ही बेचा हूँ, हम अपने आप से सच बोलते हैं सर, हम बहुत खुश हैं। और मैं अभी भी बोलता हूँ, मैं निन्यानवे परसेंट तक चांस है कि उनको यदि कोई प्रॉब्लम आता है तो हम उसका प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। एक परसेंट बाकायदा ही कोई होंगे कस्टमर जो नाराज होंगे, उनका कोई अल्टरनेटिव भी नहीं, उनका मन में ही है नाराजगी, तो उनको हटा नहीं सकते हैं।
जी। जी, वो तो सही बात है, लेकिन अपनी तरफ से राहुल भाई बहुत कोशिश करते हैं और यही कारण है कि आज पटना में आ, मतलब बहुत सारे लोग दूर दराज से मैं बैठा रहता हूँ यहाँ पे, हमेशा 10-12 लोग बस माथा पे चढ़े रहते हैं। मुझे थोड़ी इरिटेशन भी होती है कि क्या भाई biharstory वाले को बुला लिया, समय ही नहीं है <laughs> जानकारी देने के लिए, तो बहुत व्यस्त इंसान है। लेकिन चलिए शुक्रिया कि आप समय निकाले और अपनी बातों को आपने मीडिया पे रखा। और मिलता हूँ फिर किसी नए मशीन जब आप अपडेट्स लाएंगे इसी तरह से। और इनके पुराने वीडियोस तो बहुत सारे चैनल पे चल भी रहे होंगे, वहाँ से भी आप कुछ आइडिया ले सकते हैं। और राहुल जी के साथ हमारी आउटडोर भी होती है। अभी हाल में बेगूसराय वाले के पास गए थे, तो वहाँ बड़े अच्छा प्रोडक्शन कर रहे थे वो, और घंटा में शायद 400 किलो की 500 किलो बताए थे कि मकई दर्रा निकाल लेते हैं।
दर्रा निकालते हैं और आठ आठ घंटे काम करते हैं।
जी, तो ऐसे ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं, रियल टाइम एंटरप्रेन्योर्स को विजिट कीजिए, राहुल जी से एड्रेस लीजिए, पता कीजिए और जाके पहुंच जाइए। सच को आज क्या
और एक बात है, यदि कमेंट में लिख के भेजिए आपके यहाँ मशीन चल रहा है, आपके हम वीडियो बनाना आने के लिए आप कॉल कीजिए, हम आपके यहाँ भी आएंगे और वीडियो बनाएंगे। आपका कस्ट-, जो मेरे, मेरे कस्टमर है, जेन्युइन कस्टमर है, आप कोई भी डिस्ट्रिक्ट बोलिए, हम उनके पास आएंगे और उनसे हम साझा करेंगे कि कैसे वो आगे धीरे धीरे बढ़े।
क्योंकि आपकी उद्यमिता की स्टोरी जब लोगों तक पहुंचेगी तो लोगों में चेतना आएगी, चेतना आएगी तो वो पता चलेगा कि आगे बढ़ेंगे, मशीन लेंगे, कुछ रोजगार करेंगे और दूसरे को भी रोजगार देंगे। इसी तरह से समाज बढ़ता है, देश बढ़ता है। तो चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं फिर बहुत जल्द किसी नई स्टोरी के साथ, किसी नए एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।